Hello guys, welcome back to my channel. तो आज मैं फिर से बनाने वाली हूँ सूजी का, सूजी के gulab jamun, जो पहली बार बनाई हूँ मैं और पहली बार में ही बहुत परफेक्ट बनाए। तो सबसे पहले हम सूजी ले लेंगे और सूजी ले छान लेंगे, बिना छाने नहीं बनाना होता है, छानना होता है ये। तो सबसे पहले ये आधे लीटर दूध है और आधे लीटर दूध में एक गिलास पानी और मिलाया था मैंने। और उस जो दूध है वो गर्म करके जब दूध उबलने लगे तब ये सूजी डालना है। अगर ठंडे दूध में डाल देंगे तो वो थोड़ा सा लम्स बन जाता है। और यहाँ पर मैंने दूध में डालकर एक अच्छा सा गाढ़ा सा पेस्ट बना लिया था। फिर हम ठंडा होने देंगे। और मेरे पास थोड़ा आ, मावा रखा था, उसमें मैं मिला लूँगी। इसमें बाइंडिंग के लिए मावा चाहिए या फिर मैदा चाहिए, तो मैदा से तो अच्छा है मावा, इससे टेस्ट और ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मेरे पास मावा था, एक लीटर दूध था, वो मैंने घर में ही मावा बना लिया था। तो इस gulab jamun में डेढ़ लीटर करीब का दूध लगा था। आधे लीटर का जो सूजी है उसके पेस्ट बनाने के लिए और एक लीटर का मैंने खोया बनाया था। तो यहाँ पर मैं अच्छे से गूँथ लूँगी, जैसे आटा गूँथते हैं वैसे बिल्कुल। फिर इसमें बिल्कुल कुछ भी नहीं डालना होता है, बिल्कुल सॉफ्ट डो बना के रख देंगे हम साइड में। अब इसके लिए चाशनी बनाएंगे। तो मैंने दो कटोरी चाशनी लिया था और दो कटोरी पानी। दो एक कटोरी शक्कर के लिए एक कटोरी पानी होता है, बिल्कुल बराबर नाप होता है। और ये दस मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। नाप बिल्कुल परफेक्ट होता है। एक कटोरी शक्कर में एक कटोरी पानी, चाहे आप कोई भी बर्तन लें, बिल्कुल जो भी बर्तन में आपने शक्कर लिया है उसी बर्तन के हिसाब से पानी डालें तो ये बिल्कुल परफेक्ट बन जाता है दस मिनट में। तो यहाँ पर मैंने इलायची भी डाल दिया फ्लेवर के लिए। अब हम ये पकने देंगे। दस मिनट में ये पक सॉरी चाशनी तैयार हो जाएगी। अब यहाँ पर मैं gulab jamun बना लूँगी सर्कल से। ये ऐसे जो हम पेस्ट वाला सॉरी गिट्स और या सीरीजी किसी भी चीज़ का लेते हैं उसमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है। ऐसे सर्कल बनाने के लिए बिल्कुल दरार पड़ जाती है, जैसे थोड़ा बहुत हमसे कुछ गूँथने में कमी हो गई तो। और इसमें बिल्कुल भी नहीं, कुछ भी नहीं पड़ता है, बिल्कुल परफेक्ट बन जाता है एक ही बार में। मैंने भी पहली बार ही बनाई है सूजी वाली पहली बार में ही बहुत परफेक्ट बन गया था। आप लोग प्लीज़ एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना, बहुत ही टेस्टी भी बनती है ये। यहाँ पर मैंने सारे gulab jamun बना लिया है। अब चलिए देखते हैं चाशनी। तो ये देखिए चाशनी बहुत परफेक्ट बन गया था। और हाँ, एक बात और है, ये जो सूजी वाली gulab jamun होती है इसमें चाशनी भी बहुत कम लगता है। जो मिक्स वाला बनाते हैं उसमें चाशनी ज़्यादा लगता है। तो ये चाशनी मेरी ज़्यादा हो गई थी, अब पहली बार में पता नहीं रहता है इसलिए ज़्यादा बन गई। वैसे बहुत कम चाशनी लगता है सूजी वाली में। अब मैं यहाँ पर, आपके पास घी है तो आप घी में फ्राई कर सकते हैं, और चाहे तो आप ऑयल में भी कर सकते हैं, रिफाइंड ऑयल में। यहाँ पर मैंने गैस चढ़ा दिया है। बिल्कुल लोहे की कढ़ाई में बहुत जल्दी जलने लगता है, इसलिए देखिए मेरी जल गई थी, जली नहीं थी, बिल्कुल कलर आ गया था। अब मैं इसे बिल्कुल धीमे धीमे आंच में ये सेकना होता है। और ये जो सूजी वाली जो gulab jamun है वो जिस साइज़ में बनाते हैं उसी साइज़ का रहता है। ये फूलता नहीं है क्योंकि इसमें ना कोई सोडा इनो कुछ भी शायद डला नहीं होता है, इसीलिए है। ये देखिए बहुत ही कलर इसकी आई है, बहुत टेस्टी भी बनती है। एक बार ज़रूर बनाकर देखना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों की कैसी बनी है। मेरी तो पहली बार में ही बहुत परफेक्ट बनी है। तो यहाँ पर मैं सारे gulab jamun फ्राई कर लूँगी बिल्कुल धीमे धीमे आंच में। अगर आंच अगर तेज़ हो तो भी ये अच्छे से नहीं सेकेगी, अंदर से गीला रह जाएगा और ऊपर से इसके कलर आ जाएगी। तो यहाँ पर मैंने जैसे ही डाला चाशनी में gulab jamun और वैसे ही ये पिघलने लग गया था, इसलिए मैं बोल रही हूँ कि इसमें चाशनी बहुत कम लगता है। जैसे ही डालो वो चाशनी बिल्कुल gulab jamun जो है वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है, पता नहीं क्यों। और टेस्टी भी बहुत बनती, बहुत अच्छी बनी थी ये। ये देखिए बीच बीच में भी बीच तक पूरी रस गई है इसकी। और जो चाशनी है उस।